अस्सलामुअलैकुम। Programming Fundamentals के कोर्स का आज हमने थर्ड लेक्चर डिस्कस करना है। ऑलरेडी हम टू लेक्चर जो हैं वो डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हम लोग इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं। हमने पढ़ा था कि प्रोग्राम क्या होता है, प्रोग्रामिंग क्या होती है। सी प्रोग्राम के बारे में पढ़ा था कि उसके स्ट्रक्चर में कितने पार्ट्स होते हैं और फिर हर एक पार्ट को हमने सेपरेटली डिस्कस किया था और हर पार्ट जिस जिस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हमने वो सब डिस्कस किया था। और बाद में हमने एक एग्जांपल भी देखी थी जिसमें तीनों जो थी जो तीनों पार्ट्स हैं उनको कोलैबोरेट करके हमने एक एग्जांपल बनाई थी जिसमें हेलो का जो थी स्टेटमेंट थी वो हमारे पास स्क्रीन पर प्रिंट हुई थी। सेकेंड लेक्चर में हमने जो पढ़ा था कि जो सोर्स प्रोग्राम है, सोर्स प्रोग्राम किन किन मराहिल से गुज़र के, किन किन स्टेप्स से गुज़र के जो है वो एक एग्जीक्यूटेबल फ़ाइल बनती है। वो कौन कौन से स्टेप्स थे जो फॉलो करके एक प्रोग्राम जो हम लिखते हैं वो जो सोर्स प्रोग्राम होता है वो कैसे ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में चेंज होता है, उसके सारे स्टेप्स हमने डिस्कस किए थे। और आज के लेक्चर में जो हमने पढ़नी चीज़ें हैं वो उनकी आउटलाइन बताई गई है जो कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है। आउटलाइन में हम देखेंगे कि सी प्रोग्राम के अंदर आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं, जो जो हमने कीवर्ड्स हैं, जो हमारे पास जो डेवलपर है सी का उसने कौन कौन से कीवर्ड्स हैं वो यूज़ किए हैं। उसके बाद डाटा टाइप्स जो जो हम अपने प्रोग्राम के अंदर यूज़ करेंगे, और इस तरह जो जो डाटा टाइप है, इंटीजर जो डाटा टाइप है उसकी अंडरफ्लो कैसे होता है और ओवरफ्लो कैसे होता है, ये चीज़ें आज हम अपने जो है हमारा लेक्चर है उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है identifiers. Identifiers are the number used to represent variables, constants, types, functions and labels in the program. यानी कि जो आइडेंटिफायर्स हैं वो हमारे पास नेम है, किसी भी चीज़ का नेम, और वो जो चीज़ें हैं वो क्या हैं, वो हमारे पास वेरिएबल हैं, कॉन्स्टेंट्स हैं, टाइप्स हैं, डाटा टाइप्स, फंक्शंस हैं जो हम अपने प्रोग्राम के अंदर यूज़ करेंगे, और लेबल्स हैं, यानी कि हमारा जो प्रोग्राम है जो हमने लिखना है अपनी एडिट विंडो के अंदर, उसके अंदर जो भी वेरिएबल्स हम यूज़ करेंगे, जो जो कॉन्स्टेंट्स डिफाइन करेंगे, जो जो डाटा टाइप्स हम यूज़ करेंगे, फंक्शंस और लेबल्स यूज़ करेंगे, जो उनका नाम होगा वो हमारे पास कहलाते हैं आइडेंटिफायर्स। अब हमें इन आइडेंटिफायर्स की एक लिमिट बता दी गई है कि जो आइडेंटिफायर्स हम यूज़ कर सकते हैं उनकी जो लिमिट है, नंबर ऑफ जो करेक्टर्स हैं वो थर्टी वन होंगे, थर्टी वन होंगे। और अगर थर्टी वन से ज़्यादा, मतलब अगर कोई आप लोगों ने वेरिएबल या कोई कांस्टेंट आपने यूज़ किया है जिसके अंदर करेक्टर थर्टी वन से एक्सीड एक्सीड कर गए हैं, तो तो जो इजाफी होंगे वो सारे स्किप कर दिए जाएंगे और थर्टी फर्स्ट जो फर्स्ट वाले थर्टी होंगे वो हमारे पास यूज़ हो जाएंगे और बाकी स्किप हो जाएंगे।
आगे हमारे पास आइडेंटिफायर्स की कुछ टाइप्स होती हैं, जो है सी प्रोग्रामिंग में, सी लैंग्वेज में हमारे पास टू टाइप्स के आइडेंटिफायर्स होते हैं। एक है यूज़र डिफाइन और एक होती है स्टैंडर्ड। जो यूज़र डिफाइन वो होती है जो प्रोग्रामर, जो प्रोग्राम लिख रहा है, डिफाइंड बाय द प्रोग्रामर, जो प्रोग्रामर लिख रहा है प्रोग्राम को, वो जो भी आइडेंटिफायर्स अपने करवाएगा, स्पेसिफाई करवाएगा, जो यूज़ करेगा, वो होते हैं यूज़र डिफाइंड आइडेंटिफायर्स। और दूसरे हैं स्टैंडर्ड आइडेंटिफायर। स्टैंडर्ड वो है जो डेवलपर है, सी का डेवलपर है, उसने जो है वो बनाए हैं, खुद बनाए हैं उसके अंदर, और उसके प्री डिफाइंड कुछ मीनिंग है सी के अंदर, स्पेशल मीनिंग है, प्री डिफाइंड मीनिंग है सी के अंदर, जैसे कि प्रिंट एफ है, स्कैन एफ है, ये इसकी एग्जांपल्स हैं। नेक्स्ट हमारा है कीवर्ड्स। कीवर्ड्स हमारा जो डेवलपर है सी का, उसने कुछ वर्ड्स हैं जो रिजर्व कर दिए हैं। ऐसे वर्ड्स जिनके प्री डिफाइंड लाइब्रेरीज़ के अंदर उसके कुछ मखसूस मीनिंग है, वो हमारे पास कहलाते हैं कीवर्ड्स। इनको हम रिजर्व वर्ड्स भी कहते हैं। और सी प्रोग्रामिंग में या सी लैंग्वेज में इसके कुछ प्री डिफाइंड मीनिंग और इनका कोई ना कोई पर्पस ज़रूर होता है। और ये जो हमारे पास कीवर्ड्स होते हैं, इन कीवर्ड्स को हम रीडिफाइन नहीं कर सकते। मतलब हम हमने अभी डिस्कस किया है कि ये जो है वो प्री डिफाइंड होते हैं, इनका जो मीनिंग है, इनका जो पर्पज़ है वो पहले ही डेवलपर ने डिस्कस कर दिया है, पहले बता दिया है, हम उसको दोबारा से अपनी मर्ज़ी से उसको रीडिफाइन नहीं कर सकते। और इनकी जो तादाद है वो सिक्सटी थ्री है। मतलब टोटल नंबर ऑफ़ कीवर्ड्स जो रिजर्व वर्ड्स हैं जो डेवलपर ने खुद स्पेसिफाई किए हैं, जिनके प्री डिफाइंड मीनिंग है, उनकी जो तादाद है वो है सिक्सटी थ्री। नेक्स्ट टॉपिक है डाटा टाइप्स। डाटा टाइप्स, जो भी हम अपने प्रोग्राम के अंदर डाटा यूज़ करते हैं उसकी कोई ना कोई डाटा टाइप ज़रूर होती है। फॉर एग्जांपल, जैसे हम एग्जांपल लेते हैं कि कोई अगर हमने कोई नंबर किया है तो उसकी डाटा टाइप कुछ और होगी, अगर हमने कोई करेक्टर डाटा एंटर किया है उसकी डाटा टाइप कुछ और होगी, अगर हमने कोई फ्लोटिंग पॉइंट नंबर अपने प्रोग्राम के अंदर यूज़ करना है तो उसकी डाटा टाइप चेंज होगी। तो हम जो है डाटा टाइप की डेफिनेशन देख लेते हैं। डाटा टाइप की जो डेफिनेशन है कि the data type defines a set of values and a set of operation on those values. कि जो डाटा टाइप है वो एक हमारे पास सेट है वैल्यूज़ का, डिफरेंट वैल्यूज़ का एक सेट है, और और जो जो वैल्यूज़ हैं, जो सेट ऑफ वैल्यूज़ हैं, उनके ऊपर जो जो फंक्शंस परफॉर्म होने हैं वो ये दोनों चीज़ें मिलकर हमारे पास बना देती हैं डाटा टाइप्स। फिर हम कहते हैं the data and its types is define before designing the actual program use to process the data. यानी कि जो प्रोग्राम के अंदर हमने डाटा एंटर किया है उसको डिज़ाइन, यानी कि डाटा को एक्चुअल प्रोग्राम के अंदर जब हमने डाटा को प्रोसेस करना है उससे पहले हमने उसका डाटा और डाटा टाइप, जो भी डाटा यूज़ करना है उसकी टाइप को पहले से ही डिफाइन कर देना है। और ये हमारे पास प्रोग्राम डिज़ाइन की बिगनिंग पे ही हम जो है आइडेंटिफाई कर देते हैं कि हमने अपने प्रोग्राम के अंदर कौन कौन सा डाटा यूज़ करना है और कौन कौन सी उसकी टाइप्स होंगी। जो जो डाटा होगा उसकी साथ उसकी डाटा टाइप बता दी जाएंगी। सी जो है, सी लैंग्वेज में भी हमारे पास डिफरेंट टाइप्स की जो है वो डाटा टाइप्स हैं और जो हर डाटा टाइप है वो मेमोरी के अंदर डिफरेंट अमाउंट लेती है। मतलब कोई डाटा टाइप ऐसी है जो मेमोरी में टू बाइट्स लेती है, कुछ डाटा टाइप्स ऐसी हैं जो टेन बाइट्स लेती हैं, कुछ हैं वो फोर लेती हैं, कुछ हैं जो वन लेती हैं और ये नेक्स्ट हमारे पास डिस्कस की गई हैं। ये मैंने एक टेबल सा है जिसके अंदर सी लैंग्वेज के अंदर जो जो यूज़ हो रही हैं डाटा टाइप्स वो डिफ़ाइन की गई हैं। एक है हमारे पास है इंटीजर। इंटीजर हमारे लिए किसी यूज़ होता है न्यूमेरिक डाटा, यानी कि जो न्यूमेरिकल न्यूमेरिक वैल्यूज़ होती हैं उनको स्टोर करने के लिए हमारे पास जो डाटा टाइप है वो है इंट। सेकंड है फ्लोट। फ्लोट है वो है हमारे पास real values, real values floating point values, यानी जिनके अंदर हम इशारिया, यानी उर्दू ज़बान में जिसे इशारिया कहते हैं, इशारिया वाली जो हमारे पास वैल्यूज़ होती हैं वो होती हैं फ्लोट में, उनके लिए फ्लोट डाटा टाइप यूज़ होती है। थर्ड है हमारे पास डबल। डबल हमारे पास कुछ वैल्यूज़ ऐसी हैं जो हैं तो फ्लोटिंग पॉइंट लेकिन वो लार्ज हैं, बड़ी वैल्यूज़ हैं, वो रियल वैल्यूज़ जो बड़ी हैं जो फ्लोट में नहीं आती उनको हम कहते हैं कि उनकी डाटा टाइप क्या होती है, डबल। थर्ड है हमारे पास, फोर्थ है हमारे पास character data type. Character data type हमारे पास जो करेक्टर वैल्यूज़ होती हैं, यानी कि जो अल्फ़ाबेट्स हैं, कुछ हमारे पास सिंबल्स होते हैं, कुछ नंबर्स, इनको स्टोर करने के लिए हमारे पास करेक्टर डाटा टाइप यूज़ होती है। फर्स्ट है हमारे पास integer data type. Integer data type numerical values को रिप्रेजेंट करती है जिसके अंदर हमारे पास कोई डेसिमल पॉइंट या फ्रैक्शनल पॉइंट नहीं होता। ये हमारे पास पॉजिटिव भी हो सकती हैं और नेगेटिव भी हो सकती हैं। जिन वैल्यूज़ के साथ माइनस का साइन लगा होगा वो हमारे पास नेगेटिव नंबर्स होंगे और जिनके साथ कोई नहीं होगा, कोई साइन नहीं होगा, बाय डिफ़ॉल्ट वो हमारे पास पॉजिटिव वैल्यूज़ होंगी। नीचे एग्जांपल्स दी गई हैं five, eighty seven, minus seven, minus twenty one, जिनके साथ माइनस का साइन लगाया गया है वो हमारे पास नेगेटिव वैल्यूज़ हैं और ये ये वैल्यूज़ हमारे पास पॉजिटिव वैल्यूज़ कंसिडर की जाएंगी। इंट डाटा टाइप के अंदर भी हमारी आगे डिफरेंट कैटेगरीज बना दी गई हैं कि इंट के जो आगे डिफरेंट सब सब कैटेगरीज जो हैं वो है int, short, signed long and unsigned long. अब जो ये वाली डाटा टाइप्स हैं, जो सब सब कैटेगरीज हैं, ये मेमोरी के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ बाइट्स जो है वो ऑक्यूपाई करती हैं। इंटीजर जो है, जो सिंपल इंटीजर है वो टू बाइट्स लेती है, शॉर्ट जो है वो भी टू लेती है, अनसाइंड इंटीजर वो भी टू लेती है, जो लॉन्ग है वो फोर बाइट्स लेती है और अनसाइंड लॉन्ग वो भी फोर बाइट्स लेती है।
नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट कॉलम में जो हमें डिस्क्रिप्शन दी गई है हर डाटा टाइप की, वो रेंजेस जो हम अपने प्रोग्राम के अंदर उनकी वैल्यूज़ यूज़ कर सकते हैं वो आगे डिफाइन की गई हैं। नेक्स्ट डाटा टाइप है हमारी real data type. Real data type हमारी ऐसी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं जिनके अंदर डेसिमल पॉइंट या फ्रैक्शनल पॉइंट होता है, जिन्हें हम फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स भी कहते हैं। इसमें भी हमारे पास पॉजिटिव नंबर्स भी होते हैं और नेगेटिव नंबर्स भी होते हैं, जैसे 6.2 माइनस 7.8। रियल डाटा टाइप्स की आगे सब कैटेगरीज हैं float, double and long double. अब ये float, double and long double ये भी मेमोरी के अंदर different type, different number of bytes को ऑक्यूपाई कर रही हैं। जैसे फ्लोट है वो 4 बाइट्स को ऑक्यूपाई कर रही है, डबल डाटा टाइप जो है वो 8 एंड लॉन्ग डबल 10। नेक्स्ट इनकी जो डिस्क्रिप्शन भी बताई गई है कि इनकी वैल्यूज़ कहाँ से लेके कहाँ तक हम लोग यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास character data type. Character data type जैसा कि मैंने पहले बताया है कि करेक्टर डाटा टाइप हमारे पास जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं, जो कुछ सिंबल्स होते हैं, इनको अपने प्रोग्राम के अंदर इंक्लूड करने के लिए हमारे पास ये डाटा टाइप यूज़ होती है। ये डाटा टाइप हमारे पास करेक्टर वैल्यूज़ को स्टोर करने के लिए यूज़ होती है और ये मेमोरी में 1 बाइट लेती है। इंटीजर डाटा टाइप हमने देखी, कोई 2 लेती हैं, कोई 4 लेती हैं। उसके बाद फ्लोटिंग देखी जिसमें कोई 4 है, 10 है, इतने लेती हैं। लेकिन जो करेक्टर डाटा टाइप है ये ओनली 1 बाइट लेती है मेमोरी के अंदर। ये हमारे पास किस लिए यूज़ होती है? लेटर्स को, कोई भी नंबर है, कोई पंक्चुएशन मार्क है, कोई अंदर सिंबल्स, कुछ और सिंबल्स हैं जैसे कि हैश का सिंबल है, कोई सिग्मा का सिंगल है, सिंबल है, जो भी सिंबल है उसको भी हम डिफाइन कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। और ये जो करेक्टर डाटा टाइप है इसकी जो वैल्यू होगी, यानी कि जो वेरिएबल है, करेक्टर डाटा है, उसकी जो डाटा टाइप होगी उसको जो हम वैल्यू असाइन करेंगे उसको सिंगल कोट के अंदर हम मेंशन करेंगे। जैसे एग्जांपल में बताया गया है कि ए और साथ के इसके राइट एंड लेफ्ट पे हम सिंगल कोट्स लगाते हैं, 5 हैश सिंबल एंड मल्टीप्लिकेशन का सिंबल। नेक्स्ट है हमारा topic integer underflow and overflow. पहले मैं बता देती हूँ कि अंडरफ्लो और ओवरफ्लो का मीनिंग क्या है। अंडरफ्लो मतलब जो हमारे पास रेंज दी गई है उससे नीचे, और ओवरफ्लो का मीनिंग है कि जो रेंज हमें डिफाइन की गई है डाटा टाइप की, इंट डाटा टाइप की, उससे ऊपर वाली वैल्यूज़। अब इंटीजर जो इंटीजर अंडरफ्लो है वो तब अकर होता है जब हम कोई भी इंटीजर वेरिएबल है उसकी जो हमने वैल्यू उसको जो असाइन की है वो हमारी विद इन रेंज जो हमने पीछे डिस्क्रिप्शन के अंदर जो हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर ये वैल्यूज़ हमने स्पेसिफाई कर दी हैं कि इन वैल्यूज़ के दरमियान में ही हमारी होनी चाहिए। अगर हम कोई भी वैल्यू इस रेंज से नीचे यानी कि माइनस थ्री टू सेवन सिक्स एट से कोई भी नीचे की वैल्यू असाइन कर देंगे वेरिएबल को इंट डाटा टाइप के, तो हमारे पास एक एरर आएगा जिसको हम कहते हैं इंटीजर अंडरफ्लो।
इंटीजर ओवरफ्लो तब अकर होता है जब हम कोई भी वैल्यू 3 2 7 6 7 से ज़्यादा की वैल्यू कोई असाइन कर देते हैं, तब अंडरफ्लो हो, ओवरफ्लो होता है। और ये आइडेंटिफाई नहीं हम करते, ये कंपाइलर खुद ही इसे डिटेक्ट करता है और जो यूज़र है या जो प्रोग्राम लिख रहा है उसकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसने वैल्यूज़ अलाउड रेंज के अंदर ही असाइन करनी है। हमारा जो है इससे हमें कोई कंसर्न नहीं होगा, इसका कोई एरर मैसेज नहीं आएगा, बल्कि हमें खुद से ही अपने माइंड में रखना है कि जो हम वैल्यू असाइन कर रहे हैं उसकी रेंज उसकी अलाउड रेंज के अंदर हो, और, और इसके ज़रिए हमारा जो आउटपुट है, जो रिज़ल्ट है वो गलत हो सकता है, लेकिन हमें पता नहीं चलेगा। बस आज के लेक्चर में इतना ही था। जो इसका थर्ड लेक्चर का जो सेकंड पार्ट है उसके अंदर जो जो चीज़ें आज हमने डिस्कस की हैं इनकी एग्जांपल्स दी जाएंगी। हर एक एग्जांपल, हर एक टॉपिक की अलग-अलग एग्जांपल होगी, वो डिस्कस की जाएंगी।